नमस्कार दोस्तों, आप सभी पर maa ka ashirwad और बजरंगबली की कृपा सदैव बनी रहे। महाभारत काल में पांचों पांडवों के मन में Kalyug के बारे में जानने की जिज्ञासा पैदा हुई। उन्होंने भगवान कृष्ण से पूछा, Kalyug में मनुष्य कैसा होगा, लोगों के विचार कैसे होंगे और मोक्ष की प्राप्ति कैसे होगी? ये प्रश्न सुनकर भगवान कृष्ण ने पांचों पांडवों को वन में जाने के लिए कहा और ये भी कहा कि जो कुछ भी तुम वन में देखो वो मुझे विस्तार पूर्वक आकर बताओ। पांचों पांडव वन में गए और वन से वापस आकर उन्होंने अपने अपने अनुभव भगवान कृष्ण को बताए। युधिष्ठिर ने एक दो सूंड वाले हाथी को देखा। ऐसे दो सूंड वाले विचित्र हाथी को देखकर युधिष्ठिर बहुत ही विस्मित हुए। जब उन्होंने ये विचित्र बात भगवान कृष्ण को कही तो भगवान कृष्ण ने उत्तर दिया, Kalyug में ऐसे लोग राज करेंगे जिनकी कथनी और करनी में बहुत अंतर होगा। ये लोग कहेंगे कुछ और करेंगे कुछ। ये लोग दोनों तरफ से शोषण करेंगे। भीम ने वन में देखा कि एक गाय अपने बछड़े को इतना ज्यादा चाट रही थी कि बछड़े के रक्त निकल आया। भीम ये देखकर बहुत विस्मित हुए और उन्होंने भगवान कृष्ण से इसका अर्थ पूछा। भगवान कृष्ण ने कहा, Kalyug में मनुष्य अपने बच्चों में इतना मोह रखेगा कि बच्चों का स्वाभाविक विकास बाधित हो जाएगा। Kalyug में किसी दूसरे के पुत्र को साधु संत बने देखकर उसका तो सम्मान करेंगे, उसके दर्शन करेंगे, लेकिन यदि स्वयं का पुत्र साधु बन गया तो दुखी हो जाएंगे। वे ये कभी नहीं चाहेंगे कि उनके खुद का बेटा साधु संत बने। Kalyug में माता-पिता अपने बच्चों को मोहमाया में, आसक्ति में इतना उलझा कर रखेंगे कि बच्चे का आध्यात्मिक और स्वाभाविक विकास रुक जाएगा, उसका जीवन व्यर्थ हो जाएगा। फिर भगवान ने सत्य से परिचित कराते हुए कहा कि तुम्हारे पुत्र तुम्हारे नहीं, वो उनकी पत्नियों की अमानत है, पुत्रियां उनके पति की अमानत है, ये शरीर मृत्यु की अमानत है और आत्मा परमात्मा की अमानत है। अर्जुन ने देखा कि एक ऐसा पक्षी जिसके पंख पर वेद की ऋचाएं लिखी हुई थी, वो एक ऋषि का मांस खा रहा था। देखकर अर्जुन को बहुत हैरानी हुई। इस दृश्य के बारे में जब अर्जुन ने भगवान कृष्ण को बताया, तब भगवान कृष्ण ने अर्जुन को समझाते हुए कहा, Kalyug में ऐसे व्यक्ति होंगे जिन्हें संसार विद्वान मानेगा, लेकिन इन विद्वानों की नज़र दूसरों की संपत्ति पर रहेगी। इन लोगों की मन की सोच हमेशा यही रहेगी कि किसकी जल्दी मृत्यु हो और उसकी संपत्ति को हम हथिया लें। स्वयं के पास प्रचुर संपत्ति और उच्च पद होने के बावजूद भी दूसरों की वस्तुओं पर ये नजर रखेंगे। Kalyug में यही संत कहलाएंगे। वास्तविक संत, सच्चे साधु तो विरले ही होंगे। नकुल ने देखा कि एक भारी चट्टान एक वृक्ष से गिरी और भारी से भारी वृक्ष भी उसे नहीं रोक पाया, परंतु एक छोटे से पौधे से टकराकर वो चट्टान वहीं रुक गई। इस दृश्य का वास्तविक अर्थ जानने को नकुल उत्सुक थे। भगवान कृष्ण ने नकुल की जिज्ञासा दूर करते हुए कहा, Kalyug में मनुष्य की बुद्धि क्षीण होगी, उसके जीवन का पतन होगा और इस पतन को धन या सत्ता रूपी वृक्ष नहीं रोक पाएंगे, परंतु भगवान रूपी छोटे से पौधे से यदि सहारा मिल जाए तो Kalyug में मनुष्य का पतन होने से रोका जा सकेगा। भगवत भजन से मनुष्य का चित्त, उसकी बुद्धि निर्मल होगी। सहदेव ने वन में अनेकों कुएं देखे जिनमें एक बीच का कुआं खाली था और सबसे गहरा भी था। तब भगवान ने इसका अर्थ बताते हुए कहा कि Kalyug में धनी व्यक्ति अपने शौक के लिए पुत्री के विवाह में, उत्सव में, मनोरंजन आदि में खुले हाथों से धन लुटाएगा, लेकिन यदि किसी भूखे को देखेगा तो उसकी सहायता नहीं करेगा। भोग विलास, मदिरापान, मांस भक्षण और व्यसन में धन खर्च करेगा और जो लोग इन बुरी आदतों से बचे रहेंगे वो परमात्मा की शरण में होंगे, उन पर दैवीय कृपा बनी रहेगी। तो ये Kalyug के पांच कड़वे सत्य जो भगवान कृष्ण ने बताए और आज घटित हो रहे हैं। प्रत्यक्षम किम प्रमाणम। भगवान कृष्ण ने महाभारत काल में Kalyug के बारे में जो वर्णन किया था, Kalyug में लोगों के व्यवहार के बारे में, उनकी सोच के बारे में, उनके दृष्टिकोण के बारे में जो कुछ भी बताया था, वो आज के समय में बिल्कुल सत्य घटित हो रहा है। हमारे धर्म ग्रंथों और शास्त्रों में ऐसे ही अनेकों रोचक तथ्य हैं जो अनमोल हैं और हमारे पथ प्रदर्शक भी हैं। आगे भी ऐसी ही अमूल्य निधियों के साथ आपसे मुलाकात होगी। नमस्कार।